नमस्कार दोस्तों, तो मैं Vinod Kumar team physics CLC से GURUNEETi प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो है वो अपन सो देखते हैं। तो फर्स्ट हमारा GURUNEETi फर्स्ट है, ये फर्स्ट टॉपिक है हमारा, वो है unit dimension error vector and one D के बारे में। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर शुरुआत करते हैं वेक्टर के बारे में। तो वेक्टर का पहला सवाल अपन को दिया गया है, क्या सवाल है वो देखते हैं बेटा जी। If the magnitude of sum of two vectors is equal to the magnitude of difference of these two vector, then the angle between these two vector. तो यहाँ पर क्या हुआ, हमको बोला गया है कि दो सदिश, दो सदिश जिनके योग का परिमाण तथा उनके अंतर का परिमाण बराबर है। मीन्स क्या हुआ बेटा जी कि A vector plus B vector का जो मैग्नीट्यूड होगा वो बराबर होगा A vector minus B vector के। वैसे तो बेटा ये सीधा भी आप सवाल आंसर दे सकते हो कि अगर ऐसा कभी बराबर है तो वो कब हो सकता है। देख बताता हूं मैं बेटा, ये वेक्टर ए है, ठीक, ये हमारा बी इसके परपेंडिकुलर है, तो इनका जो रिजल्टेंट आएगा हमारा, इन दोनों वेक्टर्स का जो रिजल्टेंट आएगा वो क्या होगा, इसका डायगोनल होगा, ये वाला ये डायगोनल हुआ। अगर आपको a माइनस बी निकालना है तो b को पहले माइनस बी में कन्वर्ट करेंगे हम लोग। अब a के साथ में इसका रिजल्टेंट देखेंगे तो वो हमारा कुछ इस प्रकार से होगा। तो ये, ये दोनों मैग्नीट्यूड ये और ये बराबर कब हुए, जब a और b कैसे हो, परपेंडिकुलर। या हम लोग रिजल्टेंट का फॉर्मूला भी लिख सकते हैं, a square b square plus two A B cos theta का अंडर रूट, अंडर रूट दोनों साइड में हट जाएगा, A square plus B square minus A B, sorry ये टू नहीं आएगा, ये जो हुआ ए बी कॉस थीटा। तो ए बी स्क्वायर से ए बी स्क्वायर कट गया बेटा, फिर इसको इधर लाएंगे तो केवल क्या बचेगा, कॉस थीटा का वैल्यू क्या मिला अपन को, जीरो मिल गया। कॉस थीटा का वैल्यू जीरो होने का मतलब क्या हुआ हमारा कि थीटा का वैल्यू हमारा 90 है। तो बेटा आंसर आ गया हमारा 90 डिग्री। ये NEET 16 में सवाल आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, ये फिर से वेक्टर का सवाल हुआ कि तीन वेक्टर दिए गए हैं बेटा। पहली बात उसने बोला कि particle moving with velocity v, velocity v से कोई गाड़ी चल रही है, कोई ऑब्जेक्ट हमारा मोशन में है, अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है तो तीन फोर्स इस पे लगाए गए हैं। तीन बल जो लगाए बेटा वो इस ट्राइंगल की फॉर्म में लगाए। ध्यान से देखो, क्या इस ट्राइंगल में अगर मैं बोलूं कि भाई अगर ट्राइंगल कैसा है बेटा, रेगुलर है, देखो रेगुलर वेक्टर्स है हमारे सारे। मैं ऐसा लिख सकता हूं इसको, जैसे मैंने लिखा P R P vector plus P Q vector P Q vector plus Q R vector, ये तीनों का सम कितना होगा अगर ये रेगुलर मैनर में क्लोज्ड में है तो। अगर लगातार सदिश है, एक कंटिन्यूस सदिश है और बंद पथ में है तो इनका परिणामी जीरो। इसका मतलब टोटल बल कितना हुआ बेटा इस पे जीरो हो गया। नेट फोर्स जीरो होने का मतलब हुआ एक्सेलरेशन जीरो, और अगर एक्सेलरेशन जीरो है इसका मतलब जो वेलोसिटी रहेगा वो हमारा कांस्टेंट रहेगा, remains constant, remains constant. Okay, next question बेटा। बेटा ये हमारे जो CLC हमारे प्रोग्राम चलाती है आपके, तो पहला हमारा टारगेट कोर्स हुआ, इसके लिए आप जैसे ट्वेल्थ पास के लिए जो हमारा होता है वन ईयर ड्यूरेशन के लिए, वो सिक्स अप्रैल से हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है, ये नया बैच है। इसके आगे फाउंडेशन जो कोर्स है उसमें इलेवंथ ट्वेल्थ जो हुआ आपका, उसमें टेंथ के जस्ट बाद में जो है इलेवन, टेंथ से इलेवंथ में जो बच्चा टेंथ पास करके आएगा इलेवंथ में, जो JEE और NEET की तैयारी करना चाहता है उसके लिए हमारा फाउंडेशन कोर्स हुआ, वो हमारे पास में वन ईयर होगा ईच क्लास, इलेवंथ का एक क्लास का होगा, ट्वेल्थ का एक क्लास का होगा। वो बैच भी हमारा कब से शुरू हो रहा है बेटा जी, सिक्स्थ अप्रैल से शुरू हो रहा है। अगला हमारा टू इन वन कोर्स, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट वो बैच के समझो आप उन बच्चों के लिए ज्यादा अच्छा होगा जिन्होंने किसी भी कारण से इलेवंथ में अपनी कोचिंग क्लासेस नहीं ले पाए थे किसी भी कारण से, उन बच्चों के लिए ये जो बैच हुआ टू इन वन, तो उसको ये इलेवंथ पास और नाइन्थ दोनों के लिए हमारा टू इन वन है। इसमें एक साल में इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों करवाए जाएंगे। तो ये भी हमारा सिक्स अप्रैल से चालू हो रहा है, नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं बेटा। अगला है हमारा टारगेट, टारगेट जो कोर्स हुआ वो हमारा ट्वेल्थ पास के लिए जो वन ईयर का होगा वो सिक्स अप्रैल से चालू हो रही है। एनडीए कोर्स, CLC जो है वो एनडीए कोर्स भी करवाती है, उसके लिए eleven to twelfth moving student के लिए वन ईयर का होगा जो सिक्स अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है। और इलेवेंथ फाउंडेशन टेंथ और इलेवेंथ मूविंग स्टूडेंट, टेंथ से जो इलेवेंथ में आएगा बच्चा, जिस बच्चे ने अभी टेंथ का एग्जाम दिया है उसके लिए बैच स्टार्ट हो रहा है और सिक्स अप्रैल से हमारे बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं। ये है फ्री फाउंडेशन के लिए। जो बच्चा फिफ्थ पास है सिक्स से टेंथ क्लास के स्टूडेंट के लिए, जो बच्चा बेसिक हमारे लिए जैसे एग्जाम्स ओलंपियाड हुआ, केवी ओलंपियाड हुआ, एनएसटीएससी हुआ, एनटीएससी हुआ, आरएमओ हुआ, आईएमओ हुआ, ये सारे ओलंपियाड जो हुए उसके लिए हमारे पास ये एग्जाम्स होते हैं। तो उसके लिए बच्चा, और ये जो बेसिक जो बच्चा फ्री फाउंडेशन में आता है उसका बहुत फायदा होता है, आगे इलेवन ट्वेल्थ में उसको आसानी होती है। तो आगे बढ़ते हैं। ये बेटा हमारे जो जहां जहां क्लासरूम में बच्चा अगर कोई एडमिशन लेना चाहे क्लासरूम के लिए, तो क्लासरूम में SIKAR, अलवर, जयपुर, और जयपुर में दो हमारे सेंटर है वहां पर, तो दोनों पे आप एडमिशन ले सकते हो। और ये जो हुए जहां बच्चा केवल टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहता है, ज्यादातर टारगेट के जो बच्चे होते हैं वो टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं, तो उनके लिए सेंटर है कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली और हिसार, वो सारे इन कॉन्टेक्ट्स में कॉल करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये जो अभी बेटा हमारा कोई भी बच्चा अगर test DTS Test Series देना चाहे, क्योंकि हमारी तैयारी जो होनी थी हमने की बहुत अच्छे से की है, उसका क्या हमने पाया, कैसा अपना रिजल्ट रहे, रहेगा, तो उसके लिए अपन को एक तरह से पहले का एक प्री टेस्ट जो हुई हमारी तरह डीटीएस टॉपिक वाइज जो टेस्ट है वो DIAMOND TEST SERIES के नाम से हमारे CLC ने जो चालू किया है, वो जो टेस्ट सीरीज है वो 13 मार्च से 13 को पहला, 30 को पहला होगा हमारा, 30 मार्च को पहला टेस्ट सीरीज है, उसमें टॉपिक वाइज आपको दे रखा है टोटल। ये हमारे टॉपिक वाइज है, फिर हमारे पास फुल टेस्ट सीरीज है, तो सारा एक तरीके से फुल सिलेबस का भी टेस्ट सीरीज हमारा इस है, तो देखेंगे सब लोग। अब देखो बेटा नया हमारे पास आया यूनिट डायमेंशन मेजरमेंट, है ना। इसमें क्या करना है कि इसमें हमारे पास जो टॉपिक है वो वेक्टर का ही अगला सवाल आया है। वेक्टर में क्या दिया आपको, एफ दिया है और आर दिया है। क्या निकालना अपन को, टॉर्क निकालना है बेटा, सदिश गुणनफल करना है। वैसे कुछ पूछा नहीं इसमें, आर और एफ किया है तो have the magnitude respectively as, तो vector scalar scalar vector product of F and R. तो बेटा पहले क्या करेंगे, स्केलर प्रोडक्ट यानी एफ डॉट आर कर देते हैं हम लोग। एफ डॉट आर करेंगे तो आई को आई से मल्टीप्लाई कर लिया जाएगा तो 6 आ गया, देन प्लस जे को जे से मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 आ गया, के को के से करेंगे तो प्लस का 2 आ गया, देन दिस बिकम्स 10। तो स्केलर जो मल्टीप्लिकेशन हुआ आपका, स्केलर जो अदिश गुणनफल हुआ, अदिश गुणनफल वो तो कितना आ गया हमारा, 10 आ गया है। अब बात आई क्रॉस प्रोडक्ट की। क्रॉस प्रोडक्ट कैसे होगा बात कर लेते हैं बेटा। इसके लिए हम लोग कुछ इस तरीके से करते हैं, ये आई हो गया, ये जे है, ये के। पहले हमने एफ लिखना है, एफ लिख देते हैं two comma one comma minus one, then लिखते हैं three comma two comma minus two. पहला जो वेक्टर था वो एफ ये था बेटा जी, और दूसरा वेक्टर आर था, तो पहले को ये लिख दिया, ये एफ क्रॉस आर मैं कर रहा हूं। इसके लिए अगर सॉल्यूशन करूंगा तो पहले आई कैप लिखा जाएगा, इस वाले कॉलम को और इस वाले रो को छोड़ दिया जाएगा, minus two and plus two, ये जीरो बच जाएगा बेटा जी। फिर लिखा जाएगा माइनस जे, माइनस जे के बाद में होगा माइनस का फोर, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा थ्री, तो माइनस वन बचेगा बेटा। फिर लिखा जाएगा के कैप, इसके लिए लिखेंगे two into two four minus three, तो वन बचेगा ये के कैप में, तो ये आ जाएगा हमारा प्लस का जे कैप प्लस का के कैप, तो इसका जो वैल्यू आएगा, मैग्नीट्यूड अगर आएगा वो कितना आएगा बेटा, रूट टू आएगा। तो हमारे पास ten and root two first answer इसका हो गया है। नेक्स्ट है अब बेटा इसमें जो सवाल है मेजरमेंट है, मेजरमेंट और यूनिट डायमेंशन एंड मेजरमेंट, ये ऐसा टॉपिक है एवरेज 2-3 सवाल इसके आते ही रहते हैं। तो आसान टॉपिक आता है, एक यूनिट का होता है, एक हमारा कोई भी यूनिट पूछ लेगा, डायमेंशन प्रूव करवा लेगा, और एक हमारा इंस्ट्रूमेंट का सवाल बनता है यहाँ से। तो सवाल क्या दिया गया, पहला है तो रेशियो ऑफ बेसिक सवाल है, बेसिक सवाल है Coulomb's electrostatic force of gravitational force between electron and the proton separated some distance is 2.4 into ten raised to power 39। उसने बोला कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक स्थिर विद्युत बल हुआ हमारा, उसका रेशियो, यानी हम कहें कि F E upon F G, इसका जो रेशियो आया है वो कितना आया हमारा बेटा जी, 2.4, 2.4 into ten raised to power 39, जिसको हम लिख सकते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक को K into E into E upon R square. क्या एक डिफाइंड डिस्टेंस हुई दोनों के बीच में, तो वो हमारे पास में सेम रहेगी। इसको लिखूंगा जी, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की बात हो रही है तो हमने ये लिख दिया। वैसे कुछ डेटाज आपको दिए हुए भी है और आपको याद भी ये चीजें होनी चाहिए। तो मैंने कहा यहां से कि K का वैल्यू जो हुआ K by G, आपको ये रेशियो निकालना है। तो K by G को साथ में मैं लिख दूंगा बेटा, इसको उधर मल्टीप्लाई कर दिया 2.4 into ten raise to power 39 into mass of electron mass of proton upon E square, क्योंकि चार्ज तो दोनों पे सेम ही है, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पे। तो इस वैल्यू को हम लोग सोल्व करते हैं, वैल्यू अभी पुट करके डेटा 2.4 into ten raise to power 39 into, आगे लिखा गया mass of electron 9.1 into ten raise to power minus thirty one K G, one point six seven into ten raise to power minus का ट्वेंटी सेवन के जी अपॉन इलेक्ट्रॉन पर चार्ज क्या हुआ बेटा जी, 1.6 into ten raise to power minus nineteen. क्या exactly same charge on proton which is 1.6 into ten raise to power minus nineteen. जब इसको हम लोग सोल्व करते हैं, ये हमारे पास किसका रेशियो आ गया, के बाई जी का। सोल्व कर लेंगे बेटा, ये 19 ये 19, तो कितना हो गया हमारा 38 हो गया। 38 को इससे माइनस कर देंगे तो माइनस का 7 बचेगा, माइनस सेवन बच गया, माइनस सेवन, और ये जो देखा जाएगा यहाँ माइनस सेवन ही 38, पॉजिटिव सेवन बचेगा बेटा। तो ये सेवन से ये सेवन कट जाएगा, माइनस का 20 बच जाएगा 10 की पावर। इससे देखेंगे तो कितना बचेगा बेटा, ये, ये बच गया हमारे पास में 2.4 into one point six seven into nine point one into ten raise to power nineteen divided by one point six into one point six.
बेटा नियर अबाउट 1.6 को कैंसिल कर दिया, इसको 8 से डिवाइड कर दिया लगभग, ये 3 बाई ये 2 आ गया हमारा, तो ये आ जाएगा हमारे पास में 20, इसको मल्टीप्लाई करूंगा लगभग 27.3 divided by 2 into ten raise to power 90, ये वैल्यू आया 13.6 के आसपास into ten raise to power 19। जब इसको हम लोग अप्रोक्सीमेशन में वैल्यू निकालेंगे तो 13 को हम लोग राउंड ऑफ करने के बाद कितना लिखा जाएगा इसको 1 के लिए 10 into ten raise to power 19, 1.3 के समथिंग आ गया, तो वैल्यू कितना आया हमारा ten raise to power 20। तो हमारा आंसर आ गया third answer correct. Okay, next question, next question हमारा कि स्क्रू, स्क्रू गेज का सवाल हुआ और जिसमें जीरो एरर भी साथ में बेटा। देखो ये शून्यांक त्रुटि हुआ हमारा जीरो एरर, तो उसके लिए शून्यांक त्रुटि में सबसे पहले आपको दिया हुआ है लिस्ट काउंट। जब आप वर्नियर की बात करते हो बेटा तो ऐसा दिया गया है ये वर्नियर में कि ये हमारा मेन स्केल हुआ करता है और यहाँ आगे जो होगा वो हमारा होगा सर्कुलर स्केल। देखो ये सर्कुलर स्केल हुआ, ठीक। अब यहाँ पर हमारे डिविजन्स होते हैं ऐसे, ये सर्कुलर स्केल पे डिवीजन होते हैं इस तरीके से, और यहाँ हमारे मेन स्केल के डिवीजन्स होते हैं बेटा, जो भी जितने भी हुए। अब उसने बोला कि यहाँ तो 5 एम एम है रीडिंग। बेटा जब भी आप स्क्रू गेज की रीडिंग लिखोगे तो लिखोगे main scale reading into MSD, least count हो गया मेन स्केल का, plus circular scale reading into least count. अब ये रीडिंग हमारी तो आई है वो जीरो एरर के साथ में आई है, जीरो एरर दिया हुआ है तो साथ में माइनस करेंगे zero error, minus zero error, ये साथ में माइनस कर देंगे। तो मेन स्केल रीडिंग प्लस ये साथ में दिया हुआ कितना बेटा जी 5 एम एम, यानी इस वाले पे जितने डिवीजन विजिबल होते हैं वो यहाँ मेन स्केल का रीडिंग होगा। लिस्ट का, ए, सर्कुलर स्केल का रीडिंग कौन सा होगा बेटा, जो इसके जस्ट सामने वाला डिवीजन है, तो वो कौन सा दे रखा आपको 20, ये बोला सुंदर शून्य संदर्भ लेवल से 25 भाग ऊपर है, यानी 25 भाग ऊपर होने का मतलब इसके सामने कितना आया हमारा 25 डिवीजन आया है बेटा। तो हमने कहा कि भाई ये हुआ सर्कुलर से 25 इंटू लिस्ट काउंट, और लिस्ट काउंट आपको एक्यूरेटली दे रखा है 0.001 centimetre minus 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 plus हो जाएगा जीरो एरर का बेटा 0.04 सेंटीमीटर, ये पॉइंट के साथ में सेंटीमीटर। पहली बात है आंसर सेंटीमीटर में दे रखा आपको, तो इसको भी सेंटीमीटर में करोगे तो वैल्यू आएगा 0.5, ये आ जाएगा 25 29, तो ये हो गया 29 सेंटीमीटर। ये हमारा 18 में सवाल आया हुआ है। स्क्रू गेज का सवाल हमारा रिपीट हुआ है, लिस्ट काउंट निकालना भी, तो इसका लिस्ट काउंट क्या होगा वो भी हम लोग अगले सवाल में देखते हैं बेटा कैसे निकालेंगे। ये रहा बेटा जब स्क्रू गेज के लिस्ट काउंट की बात करोगे तो लिखा जाएगा पिच, चूड़ी अंतराल। पिच का मतलब क्या हुआ हमारा देखना बेटा कि यहां पर ये जो सर्कुलर स्केल होता है, वर्तीय पैमाना जो हुआ, जो एक चक्कर पूरा घूमेगा तो मेन स्केल पर कितना चलता है, this is the pitch length या चूड़ी अंतराल, है ना। तो पिच अपॉन, अब वर्तीय पैमाने पर कितने भाग काटे गए हैं, number of division on circular scale, तो नंबर ऑफ डिवीजन। तो यहां से हमको निकालना क्या है बेटा, हमको अल्पतमांक दिया गया, लिस्ट काउंट दिया गया 0.01 mm, this is equal to, आपको पिच लेंथ निकालना है बेटा, ये पिच हो गया अपॉन नंबर ऑफ डिवीजन 50 आ गया। क्लियर हुई? तो पिच लेंथ कितना आ जाएगा हमारा, पिच लेंथ आ जाएगा 0.5 mm। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला एरर का खूब सारे सवाल आते हैं बेटा। एरर का, एरर का बेसिक कंसेप्ट बताऊं तो आपको मैं ये होता है, मान लो E is equal to A square, A square B upon root of C, जैसे मान लो मैंने ये लिख दिया। एरर का लिखने का तरीका होता है कि delta E over E plus equal to, equal to बेटा टू टाइम्स पावर हमारी पहले आ जाती है डेल्टा ए बाई ए। अब जो मल्टीप्लाई में जैसे ये है तो वो भी हमारा प्लस में आ जाया करेगा, delta B by B plus one by two delta C by C, जो डिवाइड में है। एरर्स हमेशा ऐड होती है, एब्सोल्यूट एरर है हमारी ये, सॉरी रिलेटिव एरर हुई हमारी ये, तो इनको ऐड कर दिया। तो बेटा ऐसे ही यहां लिखा जाएगा percentage error in P equal to three times percentage error in A. A में एरर कितनी हुई बेटा, one percent plus two times in percentage error in B two percent plus C percentage error in C same to same three plus D percentage error D में कितना फोर परसेंट। तो आंसर आ जाएगा हमारा ये फोर, ये थ्री और थ्री सिक्स फोर टेन, तो फोर्टीन परसेंट हमारा करेक्ट आंसर। आगे भी बहुत बार सवाल ये आए हुए हैं, ये आपको एक अच्छी, अच्छी तरह आना चाहिए बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये फिर से वही सवाल आ गया। अब इसमें क्या लिखोगे, जैसे परसेंटेज एरर इन एक्स लिखा गया तो वो लिखा जाएगा two times in percentage error in A. A में कितना percent, one percent, one by two in power multiply में percentage error in B plus one by three percentage error in C, C में कितना बेटा थ्री परसेंट प्लस डी में again three into percentage error four. तो ये हमारे पास आएगा। इसका वैल्यू जो निकालेंगे ये टू से टू कैंसिल हो जाएगा, थ्री से three, one two two four, four और ये ट्वेल्व कितना हो गया अगेन, गड़बड़ हो गया क्या, ये हो गया हमारे पास ए स्क्वायर, तो two into one percent, one by two into two percent, one by three into three percent and three into D, ये हमारा फोर परसेंट। तो ये वैल्यू आई हमारे पास two plus one plus one plus four into three twelve है, तो ये वैल्यू आ गई two two four, four twelve कितना आ गया ये सिक्सटीन परसेंट। ये सिक्सटीन परसेंट हमारा करेक्ट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फिर से एरर का सवाल हुआ बेटा। इसमें क्या दे रखा आपको, एल दे रखा और टी दे रखा, परसेंटेज निकालना है किसमें, जी में। तो क्या करेंगे, वही बात बेटा, delta G by G this is equal to length के लिए लिखेंगे delta L by L plus two times delta T by T. कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, सोचने की ज्यादा जरूरत ही नहीं है बेटा, बस ये परसेंटेज में निकालना है। जो भी फाइनल वैल्यू आएगा इसको किससे मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग, कंप्लीट को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, परसेंटेज में आ जाएगा। लिखते हैं डेल्टा एल कितना, zero point one upon ten plus two times delta T कितना बेटा, वन परसेंट अपॉन हंड्रेड। ये वैल्यू आ गया zero point zero one plus zero point zero two हो गया, तो वैल्यू कितना हुआ ये zero point zero three. Hundred से मल्टीप्लाई करोगे तो तीन परसेंट करेक्ट आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये डायमेंशन के, मैं कह रहा हूं डायमेंशन का एक सवाल तो ऑलरेडी आता ही रहता है बेटा। अब वो चाहे डायरेक्ट डायमेंशन पूछ ले या फिर हो सकता है वो डायमेंशनल फॉर्मूला पूछ ले, ठीक है। तो अब उसने बोला कि जो बल है एफ, वेलोसिटी v और टाइम टी, उनको फंडामेंटल लेकर अपन को क्या निकालना है, डायमेंशन निकालनी है मास की बेटा। तो मास को लिखा जाएगा m proportional to, ऐसा लिख देता हूं मैं, m proportional to f की पावर x, v की पावर y and t की पावर z, ये लिखा अपन ने, ठीक। तो इसके लिए अपन बात करेंगे कि भाई इसका कंपैरिजन कर लेते हैं हम लोग, क्या सबकी डायमेंशन मैं इधर कर देता हूं, m proportional to f raise to power x, v raise to power y and t raise to power z, in t की फॉर्म में आपको निकालना है। तो मैं लिख देता हूं, यहां पर तो केवल m बचेगा, इधर की तरफ होगा m l t minus two. बेटा फोर्स की डायमेंशन लिखी है मैंने x, v की लिखूंगा तो l t minus one power y और ये t की पावर z। यहां से कंपैरिजन करो, m की पावर कितना बेटा वन, इधर देखो m का पावर कितना x, तो x का वैल्यू आ गया हमारा वन। ऐसे इधर L की पावर देखेंगे तो जीरो है, इधर कोई है ही नहीं, L, L नहीं है यहाँ, L नहीं हुआ तो L की power zero, this is equal to, इधर देखो L का पावर कितना बेटा x, इधर कितना हुआ प्लस y, और इधर भी एल, एक्स का वैल्यू कितना हमारा वन है, तो वाई का वैल्यू कितना आ जाएगा माइनस वन, ये वाई का वैल्यू हो गया बेटा। अब z के लिए कंपैरिजन करोगे तो t is equal to zero हो गया बेटा इधर तो, और इधर क्या हो गया हमारा माइनस टू एक्स, एक्स की जगह वन पुट कर दिया, यहाँ t की जगह minus one into Y, Y का वैल्यू कितना है माइनस वन प्लस जेड, तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये माइनस वन बचेगा, तो जेड का वैल्यू कितना आया बेटा वन आया। तो ये जो डायमेंशन थी हमारी वो क्या मिली कि m की जो डायमेंशन होगी वो f की पावर वन, v की power minus one and z की पावर वन हुआ बेटा। तो f v inverse, देखो f v inverse हमारे पास z हुआ, सॉरी t की पावर, ये t की पावर हमारी वन हुई। तो देख लो बेटा f फोर्थ आंसर आ गया हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से वैसा ही यूनिट हुआ बेटा। तो पृष्ठ तनाव की यूनिट, सरफेस टेंशन की यूनिट, मैं तो कह रहा हूँ इसको और भी आसान तरीके से करें, वो तो एक तरीका था ही हमारा, नया तरीका अब आपको सरफेस टेंशन की डेफिनेशन आनी चाहिए बेटा। सरफेस टेंशन की डेफिनेशन के लिए आपको देखो क्या करना पड़ेगा, एनर्जी अपॉन एरिया होता है, ये होता है। मैंने कह दिया कि भाई एनर्जी का तो इसमें टर्म है ही, देखो एनर्जी की फॉर्म में तो निकालना ही है। मैं एरिया को मीटर स्क्वायर लिख दिया और इसको क्या किया, सेकंड स्क्वायर से डिवाइड भी कर दिया और मल्टीप्लाई भी कर दिया। अब देखो आपको टर्म क्या मिल गया, ये तो वेलोसिटी मिल गई अपन को v square metre per second, ये टी स्क्वायर हुआ, तो डायमेंशन क्या मिल गई, E V raise to power minus two और टी की पावर अगेन माइनस टू, तो ई वी की पावर माइनस टू और टी की पावर माइनस टू, ये डायमेंशन बड़ा एक तरीके के जैसे ही होते हैं सारे सवाल ये। फिर है हमारा कि h दिया गया निर्वात में प्रकाश का वेग है, न्यूटन को गुरुत्व कांस्टेंट g, और तीनों को हम लोग फंडामेंटल मानकर एक नया फॉर्मूला बनाते हैं कि इसका लेंथ का, डायमेंशन ऑफ लेंथ की बात करते हैं। तो इसका सॉल्यूशन करें हम लोग। देखो बेटा, लेंथ प्रोपोर्शनल टू g की पावर x, c की power y and h raise to power z। जो जस्ट पहले बताया था, सबकी डायमेंशन लिखेंगे, कंपैरिजन करेंगे तो हमारे पास में आंसर आ जाएगा बेटा जी। तो देख क्या लिखेंगे, सबसे पहले मैं कहता हूं g का डायमेंशन क्या होगा, पहले वो लिखते हैं। अब g का डायमेंशन कहां से आएगा, फोर्स के फॉर्मूले से, newton into metre square upon KG square. बेटा जी ये आएगा F बराबर G M one M two upon R square से, तो G का यूनिट आया। इसको हम लोग थोड़ा सा डायमेंशन फॉर्मूले में लिख देते हैं। न्यूटन को लिखा KG into metre per second square, metre square over KG square. थोड़ा सा इसको मैंने अलग लिख दिया बेटा, एक केजी से केजी कैंसिल हुआ तो जी का जो डायमेंशन आएगा वो आएगा M inverse L की पावर तीन, टी की पावर माइनस दो। ये तो अपन को जी का लिखना बेटा। वेलोसिटी का सब लोग जानते ही होता है, मीटर पर सेकंड होता है। तीसरा आता है एच, प्लांक्स कांस्टेंट का कहां से निकाले बेटा? ये हमारे पास में प्लांक्स कांस्टेंट होता है एनर्जी के फॉर्मूले से। Energy E is equal to H nu, nu frequency मतलब वन बाई सेकेंड, तो एच का जो हमारा डायमेंशन मिलेगा जूल इंटू सेकेंड, और जूल होता है M L square T minus two, minus two को वन टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस वन आ गया। ये तो सबकी डायमेंशन आई, इन सबको यहां रख दिया जाएगा। देखो बेटा एल की डायमेंशन तो यहां तो मैं एल ही लिख देता हूं, प्रोपोर्शनल टू, पहले जी की लिखता हूं, एम इनवर्स एल की power three T raise to power minus two की पावर एक्स हो गई। ऐसे ही हम लोग वेलोसिटी की लिखेंगे तो एल टी माइनस वन की पावर वाई, ऐसे ही हम लोग इसकी लिखेंगे एच की, तो M L square T minus one की पावर जेड। क्या करेंगे बेटा जी? कंपैरिजन करना अपन को। तो कंपैरिजन अगर किया जाए तो एम की पावर तो जीरो इधर, इधर एम की पावर माइनस एक्स, यहां एम की पावर जेड, तो हम क्या कह सकते हैं कि एक्स और जेड बराबर बराबर है, पहला इक्वेशन। फिर एल की करेंगे कंपैरिजन तो एल बराबर एक, एल की पावर कितना बेटा तीन एक्स, यहां एल की पावर क्या है हमारी वाई, उधर एल की पावर कितनी हुई टू जेड। तो मैं क्या करता हूं जेड की जगह एक्स लिख देता हूं, तो तीन और दो कितना हो जाएगा बेटा पांच एक्स, तो five x plus y equal to one. ये एक नया इक्वेशन बना दिया अपन ने, ये खाली वैल्यू पुट करके इसके अंदर है ना। फिर हम टी की करते हैं, इधर जीरो हुआ, इधर टी का क्या हुआ माइनस का टू एक्स है, इधर टी का माइनस का वाई हुआ एंड टी का माइनस जेड। फिर से हम लोग क्या कर लेते हैं जेड की जगह एक्स लिख देंगे, तो हो जाएगा माइनस का तीन x minus y equal to zero. ये इक्वेशन नंबर तीन बन गया बेटा। इनको जोड़ दो, जोड़ते ही y तो कैंसिल हो जाएगा, देखो यहां क्या बचेगा वन, यहां टू एक्स, तो x का वैल्यू कितना आ गया वन बाई टू। तो x का वैल्यू आ गया तो z भी तो वन बाई टू ही है हमारा, x और z का वैल्यू आ गया। अब इसमें पुट कर देते हैं, जैसे माइनस थ्री इंटू एक्स का value one by two, this is equal to y, तो y का वैल्यू जो आया बेटा वो माइनस का थ्री बाई टू आया है। ये हमने y का वैल्यू निकाल लिया। पुट करते हैं यहां पर बेटा वैल्यू, तो L proportional to जी रे की power x one by two फिर c की पावर y, c की जगह लिखेंगे तो बेटा c की पावर माइनस में है तो नीचे लिख दूंगा c की पावर तीन बट्टे दो और h की पावर z, z का वैल्यू तो ऊपर ही है, c की पावर एक, सॉरी h की पावर एक बट्टे दो, सबकी पावर वन बाई टू है तो अंडर रूट लगा दिया। अब देख लो जी एच बाई सी की पावर तीन, ये हमारे पास फॉर्मूला बना है। तो इसमें ऑप्शन देख लेते हैं, ये ऑप्शन यहां पर हमारे पास अलग से ये लिखा हुआ, ये रहा बेटा एच जी, देखो एच जी सी की पावर थ्री बाई टू हो जाएगा, अलग से लिखा गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन फिर है मात्रक, फिर से हम मात्रक की बात करते हैं, तापीय चालकता उन्नीस में आया था बड़ा सवाल। तो कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी के लिए लिखेंगे D Q by D T, चालकता का formula heat transfer by conduction, K into A delta T by delta X लिखा जाएगा। ये माइनस के साथ में ऐसा लिखते हैं, हमको के की यूनिट चाहिए। ये कौन होगा बेटा, जूल पर सेकेंड, यानी इसे हम लिख देंगे वोट। तो हम के का डायमेंशन निकालेंगे, देखो ये मीटर है, ये मीटर स्क्वायर हुआ तो यहां मीटर बचेगा, तो लिख दूंगा watt per metre upon degree Celsius या केल्विन लिख दो। वोट का होता है M L square T minus three upon, ये मीटर का एल हो गया बेटा, केल्विन जो टेम्परेचर उसको मैं थीटा से डिनोट कर देता हूं, या इसमें शायद केल्विन से डिनोट किया होगा, ये तो यूनिट ही पूछा है बेटा, डायमेंशन पूछा ही नहीं। वोट पर मीटर पर इनवर्स केल्विन का हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है प्रतिबल की बीमा। बेटा बिल्कुल प्रतिबल हो चाहे हमारे पास इसका सवाल और भी आया हुआ है, यंग का गुणांक जिसे अपन बोलते हैं, यंग्स कोएफिशिएंट वगैरह, तो उन सबका एक ही यूनिट होता है, प्रेशर जैसा, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर होता है बेटा। न्यूटन मतलब M L T minus two upon L square, तो यहां से आ जाएगा एम एल इनवर्स टी की पावर माइनस टू, तो एम एल इनवर्स टी की पावर माइनस टू, ये प्रतिबल की बीमा हो जाएगी स्ट्रेस की। नेक्स्ट क्वेश्चन है एफ ए और समय मुख्य भौतिक राशि है, तो ऊर्जा की बीमा, फिर से तीसरा क्वेश्चन आया, ये देख लो बीमा का बार बार बड़ा नया कुछ नहीं आता है, वही चीज छोटी छोटी बातें ही हमसे पूछी जाती है। अब बड़ा पढ़ने की कोशिश ना करें, अच्छे से पढ़ने की कोशिश करें। ये एनर्जी जो है वो प्रोपोर्शनल है किसके, फोर्स की पावर एक्स लिख देता हूं, एरिया की पावर वाई लिख देता हूं और टी की पावर जेड लिख देता हूं। कंपेरिजन करता हूं, M L square T minus two proportional, force की लिखूंगा बेटा तो M L T minus two की पावर एक्स, एल की पावर टू वाई और टी की पावर ओनली जेड। ठीक है, अब कंपैरिजन करो, एम का पावर वन इधर, इधर देखो तो बेटा क्या है एक्स, और क्या है एम का पावर कुछ है ही नहीं, तो एक्स का वैल्यू कितना मिल गया तुझे, वन मिल गया। ऐसा ही एल का कंपैरिजन करोगे, टू इधर है हमारे पास एक्स प्लस टू वाई, इधर एल है नहीं, तो x का वैल्यू कितना हमारा वन, पुट करो वन एक्स की जगह, तो y का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारे पास, तो y equal to one by two आ गया।
y equal to one by two. गड़बड़ हो गया क्या ये? ये हमारे पास एम एल स्क्वायर, एक मिनट देखो बेटा, एफ की जगह हुआ न्यूटन जो हुआ KG into metre per second square, area, ओहो एक्सेलरेशन है ये, ये एक्सेलरेशन बेटा एरिया नहीं है, ये क्या है हमारा एक्सेलरेशन। नेक्स्ट में करते हैं हम लोग। देखो हमको कहा गया है कि एनर्जी जो है वो प्रोपोर्शनल टू एफ की पावर एक्स फोर्स, फोर्स हुआ हमारा, फिर acceleration y and time t की पावर z। तो लिख दिया करेंगे M L square T minus two M L T minus two की पावर एक्स, ये metre per second square L T minus two की पावर वाई एंड टी की पावर जेड। कुछ नहीं करना, सिर्फ कंपैरिजन। एम की पावर एक एक्स के बराबर आ गया, वाई का निकालते हैं, एल की पावर दो इक्वल टू एल की पावर एक्स, और एक्स की जगह वन लिख देता हूं, एल की पावर वाई उधर है नहीं, तो वाई का वैल्यू कितना आ गया बेटा जी, वन आ गया, देखो वन आ गया। फिर बात करते हैं minus two, this is equal to minus two x, x की जगह लिख दिया तो वन रख दिया, टी की पावर माइनस टू ये भी हमने लिख दिया, कितना आया हमारे पास में ये, y का वैल्यू वन था तो वन लिख दिया अपन ने, तो माइनस टू प्लस जेड, तो यहां से माइनस टू से माइनस टू कट गया, तो z का वैल्यू कितना आ गया बेटा हमारे पास दो, तो वैल्यू पुट कर दो तुम्हारे डायमेंशन आ गई ये लो। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर है हमारा, फिर से वैसा ही सवाल हुआ कि ई तथा जी क्रमशः ऊर्जा व गुरुत्वीय निर्देशांक है, गुरुत्वीय नियतांक है, तो प्रदर्शित करते हैं तो ई बट्टा जी की बीमा। बेटा ई जो है बट्टा जी, ई जो था वो हमारे पास होता है M L square T minus two. अगर आप इसकी यूनिट देखोगे, इसकी जी की यूनिट बेटा, तो आपको मिलेगी, देखो आप पीछे देख भी सकते हो, अपन ने निकाली है जी की यूनिट, यहां पर ये रही, देखो जी के एम इनवर्स एल की पावर तीन टी की पावर माइनस दो, एम इनवर्स ये रहा बेटा, एम इनवर्स एल की पावर तीन और टी की पावर माइनस दो, तो आप लिख दो एम की पावर दो हो गया बेटा यहाँ पर, एल की पावर माइनस एक बचेगा और टी की पावर जीरो। अब देख लो कौन सा आंसर है, एम की पावर दो, एल की पावर माइनस एक और ये फोर्थ आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, समतल कोण और घन कोण। समतल कोण कौन सा होता है बेटा, प्लेन एंगल थीटा, थीटा दो लाइन के बीच में बनने वाला एंगल। जैसे मान लो कि ये लाइन है, ये लाइन है हमारी, इनके लिए जो एंगल बनेगा वो थीटा होता है। इसका यूनिट तो होता है हमारा रेडियन, पर कोई डायमेंशन नहीं होती है। मात्रक तो है लेकिन विमा नहीं है। ऐसा ही सॉलिड एंगल की बात करेंगे बेटा, जैसे हमने कहा ये सॉलिड एंगल हुआ, ये थ्री डी के एंगल्स के लिए बात करी जाएगी।
ये अल्फा होता है। अगर सॉलिड एंगल को लिखा जाए जिसे ओम से डिनोट करते हैं बेटा, वो लिखा जाएगा हमारे पास में two pi into one minus cos alpha. Alpha semi vertex angle होता है। तो बेटा ये होता है स्टेरेडियन, स्टेरेडियन पर इसका भी कोई मात्रक तो है लेकिन डायमेंशन वीमा नहीं है। अगला क्वेश्चन, वीमा ये वीमा किसकी होगी बेटा? आपको चेक करना पड़ेगा प्रत्येक के लिए। देखो ये मेरे को जो एम्पियर दिख रहा है, मैं इसके अकॉर्डिंग मेरे दिमाग में एक बार मैं करता हूं बेटा, म्यू का यूनिट निकालता हूं। म्यू कहां से निकालता हूं? F is equal to mu naught I one I two into L upon two pi D. देखो इस म्यू का यूनिट निकालेंगे, ये मीटर से मीटर कैंसिल हो जाएगा बेटा, यहाँ म्यू नॉट का यूनिट बचेगा newton per ampere square. Ampere square newton का होता है M L T minus two और ये ए माइनस टू। देखो बेटा ये यूनिट किसकी आई हमारी, यही तो ही ये हमारी यूनिट होगी किसकी, चुंबकीय पारगम्यता, परमिएबिलिटी किसकी, चुंबकीय पारगम्यता की। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, भौतिक राशि जिसका मात्रक दाब के, थोड़ी देर पहले आपको सवाल बताया था प्रतिबल का मात्रक आया था, प्रतिबल यंग के गुणांक, इलास्टिक कोफिशिएंट, ये सारे जो हुए वो प्रेशर जैसे ही होते हैं, तो कौन सा हो गया प्रत्यास्थ का यंग गुणांक, न्यूटन बट्टा मीटर स्क्वायर होता है बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर हुआ सार्थक अंक। अब सिग्निफिकेंट फिगर के सवाल बेटा, ये भी छोटा सा टॉपिक है, छह पॉइंट हमारे होते हैं इसके अंदर कि छह पॉइंटों में क्या क्या पॉइंट होता है। एक तो ये होता है कि all non zero digits are significant, zero between non zero digit are significant. फिर बोला जाता है कि जिसमें मात्रक लगा दिया गया, या मैं ऐसा कह दूं कि जो जीरो शुरुआत में आते हैं, जैसे ये टू फाइव वन, इसमें सार्थक अंक कितने हैं बेटा, तीन, जो शुरुआत ये आ गए, ये कोई जीरो कभी भी शामिल नहीं होंगे, चाहे वो डेसिमल हो चाहे वो नॉन डेसिमल हो हमारे। हाँ, बाद आने वाले जीरो से टू नाइन जीरो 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 अगर ये लिखा गया तो कितने सार्थक अंक होंगे, दो। लेकिन अगर ऐसा लिख दिया गया मात्रक के साथ में किलोमीटर, तो अब कितने होंगे बेटा, पांच होंगे। लेकिन अगर मात्रक को बदल दिया जाए तो सार्थक अंक में कोई परिवर्तन नहीं होता है। इसमें बात आ रही है बेटा सम करने की या सब्ट्रैक्ट करने की। जब जोड़ा जाए या घटाया जाए तो जोड़ने और घटाने पर दशमलव के बाद में जितने कम से कम सार्थक अंक है, इसमें कितने बेटा दशमलव के बाद में दो, तो कम से कम कितने सार्थक अंक हो गए दशमलव के बाद में, वो अंक हमारे रिजल्ट में आएंगे। इसमें कितने हैं दशमलव के बाद में सार्थक अंक, तीन। इसमें कितना है सार्थक अंक, एक दशमलव के बाद में, और इसमें कितना, चार, जबकि हमको कितना चाहिए कम से कम दो। तो हमारा सीधा ही आंसर ये हो गया, कौन सा बेटा, चौथा आंसर। बाकी माइनस करोगे, माइनस करने के बाद में जो भी रिजल्ट आएगा उसमें पॉइंट के बाद में कितना सार्थक अंक, दो बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से वही सार्थक अंक का सवाल हुआ, ये अभी 22 में आया है, 55.3 गुणा 25, जब इसे मल्टीप्लाई किया जाए तो ये 15 1 15 1 इधर हो गया, तो ये 25 और एक 26, 6 और 2 25 और 2 हो गए 27 गुणा 6 10 1 0 1 10 और 1 11, ये हुआ 5 12 1 8 3 1, बेटा ये वैल्यू हुआ, पॉइंट लगा दिया जाएगा यहां। बताओ गुणा करते हैं तो क्या मिलता है, सार्थक अंक का नियम क्या कहता है? नियम यह कहता है गुणा करने पर कि देखो सम करने पर तो दशमलव के बाद में कम से कम अंक देखे जाएंगे, लेकिन गुणा करने पर दो जो भी संख्या को गुणा कर रहे हो उसमें कम से कम कितने डिजिट है, टोटल कितने सार्थक है, टोटल दशमलव का कोई मतलब, जैसे इसमें कितने मिनिमम दो, इसमें कितने तीन, तो संख्या में कितने लिए जाएंगे बेटा, दो लिए जाएंगे। अब इसमें केवल दो ही लेना है, दो लेना है तो यहां तक पूर्णांकित करोगे बेटा तो इससे अगले वाला क्या है हमारा आठ हुआ, आठ पांच से ज्यादा है तो यहां क्या जोड़ देंगे, एक जोड़ देंगे, तो वन फोर जीरो जीरो, या तो ये आंसर लिखो या वन फोर इंटू टेन की पावर टू आंसर। तो कौन सा आ गया हमारा थर्ड आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब हमारे पास वन डायमेंशनल मोशन के सवाल, डायमेंशन के काइनेमेटिक्स के सवाल हुए। बेटा पहला सवाल बोला गया स्टोन को free fall under the gravity, distance covered H one S two S three in first five second, next five second. मैं तो ये कहता हूं बेटा लगातार इक्वल टाइम इंटरवल में अगर यूनिफॉर्म मोशन है, u बराबर जीरो है, तो जैसे मैंने छोड़ा यहां से किसी ऑब्जेक्ट को छोड़ दिया, जैसे मैं कहता हूं कि भाई हमने किसी ऑब्जेक्ट को छोड़ा है u बराबर जीरो से, और a क्या है हमारा कांस्टेंट जो g के बराबर है, समान टाइम इंटरवल में ध्यान देना, first second, second second, third second, fourth second, fifth second, ऐसा तो समान समय अंतराल में देखो इसने बोला पहले पांच सेकंड में अगले पांच सेकंड में इसमें जो दूरियां चली गई है, तो बेटा पहले पांच सेकंड में जो भी चली जाएगी समान समय में फिर पांच सेकंड फिर पांच सेकंड, उनका रेशियो जो डेराइव करके आता है वन थ्री फाइव सेवन इस तरीके से चलता जाएगा बेटा। तो इसके लिए क्या रेशियो बन गया हमारा तीन है, तो वन थ्री, तो H one upon one equal to लिख सकते हो H two upon three equal to S three upon five. ये रेशियो में लिखो चाहे इस तरीके से लिखो, तो कौन सा आंसर बन गया हमारा फोर्थ आंसर करेक्ट है बेटा। अगला क्वेश्चन, फिर भी आगे भी सवाल आएगा बेटा इसका ऐसा कैसा। फिर देखो ये थोड़ा सा हमारा अलग सवाल आ गया, एक तरह से रिलेटिव टाइप का सवाल है। क्या बोला गया देखो हंड्रेड किलोमीटर साउथ में है कौन, ए के बी जो सी पर, देखो बताता हूं इसका डायग्राम बनाता हूं पहले। बेटा हमारे पास <clears throat> एक मिनट, ये हमारे पास, हम बात करते हैं अब इसकी। देखो बेटा, ये एक शिप है, एक शिप जो है हमारी, समझ लो वो यहां है कहीं, ये शिप यहां है, वो इधर की तरफ जा रही है, इस डायरेक्शन में, ईस्ट में जा रही है। कितनी रफ्तार से बेटा? वी से जा रही है। इससे 100 मीटर साउथ में, ये साउथ डायरेक्शन है, किसी डी डिस्टेंस बोल दिया, साउथ का मतलब डी नीचे है बेटा, 100 दे रखा है किलोमीटर अपन को, मैंने बोल दिया यहां दूसरी शिप है हमारी। अब ये जो शिप है वो इसकी तरफ जा रही है, कितने से? सेम रफ्तार से जा रही है। अब क्या बोला गया कि वो समय या वो डिस्टेंस कम से कम बतानी है जब ये दोनों के दोनों पास में रहे, न्यूनतम दूरी रहे दोनों के बीच में। देखो इसने बोला कि कितने समय पश्चात वो मिनिमम डिस्टेंस पे रहेगी, बिटवीन शॉर्टेस्ट कितनी होगी बेटा ना। तो हम क्या कहें, ये वी ये वी, एक बात बताओ टी समय बाद ये कुछ चल जाएगी डिस्टेंस, कितनी चल जाएगी? वी टी डिस्टेंस, ये भी चल जाएगी बेटा वी टी डिस्टेंस, यहां पहुंच गई तो ये वी टी चल गई। एक जनरल कंडीशन निकाल ली मैंने, ये डिस्टेंस, ये एक्स बोल दिया, ये डिस्टेंस कितनी हो गई देखना, अंडर रूट ऑफ ये डिस्टेंस का स्क्वायर और इसका स्क्वायर, तो ये हो गया वी टी का स्क्वायर प्लस देखना ये कितना d और ये कितना चल गया वी टी, तो ये कितना बचा हमारा, ये बचा हमारे पास d माइनस वी टी का होल स्क्वायर। अब इस x को न्यूनतम करना है, किसी भी फलन को, किसी भी फंक्शन को मैक्सिमम और मिनिमम करने के लिए उसका डिफरेंशिएशन क्या होना चाहिए, जीरो। अब बेटा डिफरेंशिएशन जीरो है तो पूरे की बजाय इसका डिफरेंशिएशन किसके बराबर कर दोगे, जीरो के बराबर। तो बेटा इसको v स्क्वायर लिख दिया, t स्क्वायर का टू टी हो गया, प्लस इसका डिफरेंशिएशन टू पहले आ गया, d minus v t into minus v, differentiation this should be equal to zero. दो से दो कैंसिल, एक v से एक v कैंसिल बेटा, और यहां से v इंटू टी, ये माइनस माइनस प्लस, तो two v into t equal to किसके आ जाएगा, d के। तो t का वैल्यू कितना आया भाई, d बाई टू we आ गया। d का वैल्यू हंड्रेड किलोमीटर दिया है, v का वैल्यू अपन को दस दिया, तो कितना आ गया, पांच घंटे के बाद उनके बीच की दूरी मिनिमम रहेगी। सवाल बोलता कि वो मिनिमम दूरी कितनी है, तो बेटा ये समय का वैल्यू कहां पुट कर देता, तो इसके अंदर पुट कर दे, तुम्हारे पास वो मिनिमम डिस्टेंस भी आ जाएगी। दोनों सवाल कवर हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, वेलोसिटी दी गई है, वेलोसिटी दी गई आपको, ये पूछा कि आपसे x स्थिति है, एक्सेलरेशन पूछा x के रूप में। बेटा जब v is the function of x then acceleration is equals to v dv by dx, but if velocity is the function of t then ये t के रूप में है, तब एक्सेलरेशन क्या लिखा जाएगा, dv by D T. ठीक, तो हम लिखते हैं बेटा बीटा x की पावर माइनस टू एन है, तो v दिया गया है beta x raise to power minus two n. Differentiation करता हूं a के लिए, a v dv by D x, तो dv by D x लिखता हूं, बीटा ऐसा कैसा लिख दिया बेटा मैंने, पावर को पहले लिख दिया माइनस टू एन को और पावर में एक ऐड कर दिया मैंने, देखो पावर में एक ऐड कर दिया, माइन-, सॉरी माइनस कर दिया एक, पावर को पहले लिख के एक अवकलन डिफरेंशिएशन में पावर कम हो जाती है, इंटीग्रेशन में पावर बढ़ जाती है बेटा। अब इससे मैं यहां मैंने v का वैल्यू एग्जैक्टली यहां कॉपी कर दिया, तो हो जाएगा बीटा स्क्वायर, ये माइनस ये टू एन ऐसा का ऐसा ही है बेटा, x की power minus two n minus one, x की पावर माइनस टू एन, ये v के साथ में आ गया, तो वैल्यू मिल गया minus beta square two n into x की power minus four n minus one. ये हमारा किसका वैल्यू आया, a का वैल्यू आ गया, a हमने वैल्यू निकाल लिया और ये पुट कर दिया, तो आंसर चेक कर ले बेटा, minus four n minus four n minus one minus four n minus one, कौन सा ये क्वेश्चन बना गया आंसर, ये आंसर मिल गया बेटा, ये लो। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से वही डिफरेंशिएशन का सवाल, क्या बोला, वेलोसिटी दे रखी है टी के रूप में, इस कण द्वारा एक सेकंड और दो सेकंड के बीच चली गई दूरी क्या होगी बेटा। तो मैं ऐसा लिख देता हूं, पहले v दिया गया आपको, तो v को लिखूंगा dx बट्टा dt, dt लिख दिया बेटा ये मैंने, मैंने बोला कि भाई at plus b into t square. अब मैं इसको dx यानी x निकाल लेता हूं तो इंटीग्रेशन कर दूंगा बेटा मैं, भाई dx लिखा मैंने equal to a t plus b into t square, d t को एक तरफ ले लिया, ये इंटीग्रेट कर दिया बेटा। तो यहां पर मेरे पास x का वैल्यू मिलेगा, समय कहां से कहां तक है, एक से दो तक, क्लियर है, तो वो एक से दो तक है, मैं तो पहले जनरलाइज लिख देता हूं, a t square by two plus b t की पावर थ्री बाई थ्री। जब एक रखोगे तो रख लो, एक्स वन पोजीशन पे था वो, वन रखोगे तो a by two plus b by three, जब आप दो रखोगे, दो दिया क्या, दो रखोगे तो चार, दो से दो कट जाएगा तो दो ए आ जाएगा बेटा, ये आठ बट्टे तीन बी हो गया, दोनों को माइनस करोगे x two minus x one, तो देखो ये दो है, ये ए बाई टू है, माइनस करोगे तो कितना मिलेगा, थ्री बाई टू ए।
फिर ये हमारे पास आठ है, ये एक है, तो कितना मिलेगा, सात बट्टे तीन B. This is the distance travel in this question. Next question बेटा, नेक्स्ट हमारा ये सवाल हमारे पास में अच्छा सवाल होता है। देखो क्या है कहानी इसमें, क्या सवाल है। उसने बोला कि भाई एक एक्सेलरेटर है, देखो इसने बोला कि Preeti reach the metro station and found that the accelerator was not working. काम नहीं कर रहा एक्सेलरेटर, रुका हुआ है, मतलब सीढ़ियां होती है वो रुकी हुई है। अब वो क्या कर रही है, she walked up stationary accelerator in time T one. मान लेते हैं स्टेशनरी एक्सेलरेटर में चलने का जो डिस्टेंस रहा होगा वो तो डी रहा होगा। अब वो एक्सेलरेटर तो रुके हुए हैं, तो जो रीचा जो भी है, प्रीति है, प्रीति कितने से जा रही है, मान लो कि वीपी लिख दिया इसको मैंने, तो कितना समय लगा उसको जाने में, तो T one is equal to distance upon speed. यहां से अगर मुझे वीएम निकालना हो तो वो मैं निकाल, वीपी निकालना हो तो निकाल लेता हूं, वो आ जाएगा बेटा मेरे पास में d अपॉन टी वन, एक इक्वेशन। अगला कंडीशन क्या लिखा वो पढ़ लेते हैं बेटा। उसने बोला कि उससे अन्य सीढ़ियों दिनों में एक्सेलरेटर चल रहा होता है, तब वह उसी पर खड़ी होकर टी टू समय में, अब वो खुद नहीं चल रही, अब क्या चल रहा है, एक्सेलरेटर, अब सीढ़ियां चल रही है, तो अब टी टू समय में, तो बेटा एक्सेलरेटर के लिए बोल दिया मैंने कि भाई वो टी टू जो समय लगा हमारा, डिस्टेंस तो उतना ही चलना है, अब वो ए वी ए का नाम दे दिया उस रफ्तार को, यहां से वी ए निकाल लिया बेटा मैंने, वी ए का वैल्यू कितना आया, डी बट्टा टी टू आ गया। चलो साहब अगला कंडीशन देखते हैं। अगला क्या बोला, उसके द्वारा चले गए एक्सेलरेटर पर चलकर ऊपर चढ़ने में लिया गया समय क्या होगा, टी टू समय, उसके द्वारा इस बोला गया मूविंग एक्सेलरेटर पे टी टू समय, the time taken by her to walk up on the moving accelerator. अब एक्सेलरेटर भी चल रहा है और प्रीति भी चल रही है, तो दोनों की रिजल्टेंट रफ्तार जो हो जाएगी उसके लिए जो समय आएगा वो लिखा जाएगा D upon V P plus V A. भाई जल्दी चलेगी ना, चलती हुई सीढ़ियों पर कभी भागते हैं हम लोग तो वो जल्दी चलती है बेटा। तो हमने बोला कि यहां से हम लोग V P plus V A equal to D by T, ये दोनों वैल्यू इस दोनों जगह से उठा के रख दो, डी कैंसिल हो जाएगा, one T one plus one by T two equal to one by T. तो टी का वैल्यू आएगा T one T two by T one plus T two. ये हमारे पास टी का वैल्यू आया बेटा, समझ गए बात को। तो ऑप्शन क्या बना हमारा, T one T two upon T one plus T two, second answer correct हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक जल में किसी तैराक 20 मीटर, यानी आपको बोला गया कि वीएम दिया गया, कितना दिया गया बेटा, 20 मीटर पर सेकंड दिया गया है, और जो रिवर का वेलोसिटी है वो कितना दिया गया है, 10 मीटर पर सेकंड होता है। वो बोल रहा है कि उसके सापेक्ष जिस कोण पर, उत्तर के सापेक्ष जिस कोण पर, उत्तर के नॉर्थ के सापेक्ष, नॉर्थ से किस कोण पे वो चलेगा, ये आपसे पूछा गया है। तो बेटा ये मिनिमम डिस्टेंस की कंडीशन आई, बोला हुआ उसने न्यूनतम दूरी में पार करे। ये हमारा ईस्ट डायरेक्शन, ये हमारा नॉर्थ डायरेक्शन, ये साउथ और ये वेस्ट डायरेक्शन। बेटा नदी इधर बही रही है हमारी, कितने की रफ्तार से बह रही है बेटा, वी आर से। मान लेते हैं कि भाई वो आदमी इधर कोई स्ट्रोक किया होगा, यहां नॉर्थ से डायरेक्शन पूछी, मतलब ये थीटा पूछा आपसे नॉर्थ से किधर की तरफ, आदमी जनरली इधर चलना शुरू करेगा वीएम से, और वीएम कितना दिया आपको, 20 दिया गया। बेटा देखो ये वेलोसिटी कितनी है, वीआर है, इसका कंपोनेंट इधर आएगा तभी तो इसको क्रॉस कर पाएगा इधर, तो लिख दूंगा VM sine theta equal to VR. तो sine theta equal to VR 10 दिया, वीएम 20 दिया, वन बाई टू, तो थीटा का वैल्यू कितना आया, 30 डिग्री। ये मिनिमम डिस्टेंस की, शॉर्टेस्ट पाथ की बात हुई है। तो बेटा इसमें थीटा, थीटा पर बना कहां से, ये नॉर्थ से पूछा उसने, देखो सवाल में कहां से पूछा है, उत्तर के सापेक्ष, विथ रिस्पेक्ट टू नॉर्थ। तो नॉर्थ से किसकी तरफ आया ये, वेस्ट की तरफ। तो आंसर देखो पश्चिम की तरफ नहीं, हो सॉरी पश्चिम की तरफ साठ, साठ नहीं है पश्चिम की तरफ, ये आंसर हुआ ना वेस्ट की तरफ, 30 डिग्री वेस्ट डायरेक्शन में हुआ हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर है कि किसी मीनार के शिखर से कितनी किस गेंद को 20 के रफ्तार से ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंका जाता है, कुछ समय पश्चात ये गेंद धरती धरती से 80 के वेग से टकराती है, मीनार की ऊंचाई क्या होगी। वही बात हुई कि भाई वर्टिकली अपवर्ड फेंका 20 से ऊपर की तरफ, और वो टकराई तब कितने से टकराई है, वो 80 से था। हाइट ऑफ द बिल्डिंग, जो भी बिल्डिंग है हमारी उसकी हाइट क्या रही होगी बेटा, ये कोई हाइट है एच, एच हाइट हमको पता करनी है। ऑब्जेक्ट को आपने फेंका ऊपर की तरफ, कितनी रफ्तार से फेंका बेटा, 20 मीटर पर सेकंड से, ऐसे जाके ऐसे आएगा, और यहां कितने से टकराया वो, 80 मीटर पर सेकंड से, यही दिया गया, चेक कर लेना, 80 मीटर पर सेकंड से। अब एक बात सोच बेटा कि सेम पोजीशन पे रिटर्न लौट के आएगा तो क्या वो 20 से ही आएगा? हमने कहा भाई ये कितना हमारा 80 मीटर पर सेकंड हुआ, तो लगा दो इसके लिए मोशन का कौन सा इक्वेशन, इनिशियल फाइनल और एक्सेलरेशन जी के बराबर होता है यार। तो यहां पर कौन सा इक्वेशन लगाएंगे, थर्ड इक्वेशन, we square बराबर U square plus two A H हो गया बेटा। वी का वैल्यू कितना है, 80 का स्क्वायर, इसको यू को इधर ले आता हूं मैं, तो 20 का स्क्वायर। बेटा एच निकालना है, टू ए को नीचे भेज देता हूं, टू इंटू टेन, ए की जगह क्या आ गया, 10 आ गया हमारा। देखो ये 1600 हो गया, नहीं 8 और 8 6400 माइनस 400 अपॉन बीस बराबर एच। बेटा एक जीरो से जीरो को कैंसिल कर दिया, या 40 माइनस करोगे छह सौ बट्टा दो तीन सौ, तो एच का वैल्यू कितना आया हमारा 300 मीटर। देख लेते हैं बेटा, तो ये आंसर आ गया हमारा 300 metre, correct answer. Next question है, ये बड़ा nth equation का सवाल हुआ, nth equation का सवाल हुआ, तो इसके लिए अपन बात करें तो एस nth जो हुआ, जो nth time के अंदर nv second में एक पर्टिकुलर टाइम में क्या डिस्टेंस, क्या डिस्प्लेसमेंट की बात करी जाएगी, तो u plus a by two, two n minus one हुआ बेटा। उसने क्या बोला सवाल में देखो, उसने बोला n minus one और t बराबर n के बीच ब्लॉक द्वारा चलेगी डिस्टेंस क्या है हमारी, एस एन हुई, यानी nth second में चलेगी डिस्टेंस। U तो रिलीज किया तो कितना है भाई जीरो, तो एस एन तो हमारे पास में आ गया, एस एन आएगा g by two, two n minus one, एक इक्वेशन। दूसरा क्या बोल रहा है बेटा कि भाई एन प्लस वन में क्या होगा, एन प्लस वन में, तो एन की जगह क्या लिख दूंगा, एन प्लस वन लिख दूंगा, और क्या यार, तो g by two, देखना बेटा two into n plus one, कोई चेंज नहीं है, सिर्फ इतना सा चेंज किया है। यहां से g by two ऐसा का ऐसा हो जाएगा, ये टू एन, ये टू माइनस वन तो प्लस का वन बचेगा। इक्वेशन नंबर टू डिवाइड कर दो, S n upon S n plus one equal to two n minus one upon two n plus one. This is the correct answer. ये एनवी सेकंड में चलेगी डिस्टेंस होती है जो अपन ने देखा है। इसका देख ले तो बड़ा ऑप्शन कौन सा मिला, two n minus one upon two n plus one, ये हमारा पहला आंसर हुआ करेक्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हमारे पास बेटा एंगल बताओ, डिस्प्लेसमेंट और टाइम का ग्राफ का स्लोप जो हुआ, velocity is equal to dx by dt, यानी ये जो ढाल जो स्लोप हुआ, किसका स्लोप बेटा, xt graph का स्लोप किसको बताएगा, वेलोसिटी को। इसका उल्टा अगर मैं डिस्प्लेसमेंट टाइम के ग्राफ की बात कर लूंगा तो बेटा यहां पर वेलोसिटी टाइम का ग्राफ क्या बताएगा, डिस्प्ले वेलोसिटी और टाइम का डिस्प्लेसमेंट को बताएगा एरिया। मुझे तो ये चाहिए बेटा, तो मैं लिख देता हूं 30 और 45 का कोण मतलब उसके क्रमशः वेगों का अनुपात। बेटा 30 वाले का टेन तीस हो जाएगा, 45 वाले का टेन पैंतालीस हो जाएगा, तो वैल्यू कितना आ जाएगा, एक बट्टा अंडर रूट तीन आ जाएगा। तो आंसर कौन सा आ गया, थर्ड आंसर। ये एक्सटी ग्राफ था, अपन ने आंसर निकाल लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है हमारा, वही फिर से एक सवाल आपको थोड़ी देर पहले गिराया कि सेम टाइम इंटरवल में पहली सेकंड, दूसरी सेकंड, तीसरी सेकंड, चौथी सेकंड, ये एस एंथ वाला, एस एंथ के लिए बोला गया था u plus g by two, two n minus one बेटा इनिशियल क्या हुआ हमारा? जीरो। देखो स्वच्छंद रूप से अपने आप freely falling u is equal to zero. तो पहली दूसरी तीसरी सेकंड में लिखते जाओ एक एक, तो वन थ्री फाइव सेवन ये चलता जाएगा, ये लोग खत्म कहानी। ये डिस्टेंस हमारा freely falling body in one two three four five second के अंदर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है ग्राफ पॉजिटिव एक्सेलरेशन। बताओ एक्सटी ग्राफ का स्लोप किसको बताएगा? पहली बात तो बेटा मैं यही चलता हूं, स्लोप एक्सटी ग्राफ का स्लोप बताएगा अपन को dx by D T, ये वेलोसिटी को बताएगा। अब अगर पॉजिटिव एक्सेलरेशन है, a greater than zero है, तो वेलोसिटी जनरलाइज इंक्रीजेज हमारी पॉजिटिव की बात करें तो, तो बेटा देखो यहां पर ये तो वेलोसिटी क्या है हमारी कांस्टेंट, स्लोप कांस्टेंट हुआ, थीटा कांस्टेंट हर जगह देखो। ये एक्सटी ग्राफ अगेन ये वेलोसिटी क्या है constant but negative velocity, negative slope then negative velocity, this is positive velocity. यहां आप चर्चा करते हैं तीसरे की बेटा। तीसरे में देखो शुरुआत में जीरो है, फिर देखो स्लोप है वो बढ़ता जा रहा है। अगर एक्सटी ग्राफ का स्लोप बढ़ता गया मतलब वेलोसिटी बढ़ती गई, और वेलोसिटी बढ़ने का मतलब एक ऐसा है हमारा पॉजिटिव हुआ। वेलोसिटी पॉजिटिव है बढ़ रही है, वेलोसिटी पॉजिटिव है और बढ़ रही है, तो हम कहेंगे कि ये एक्सेलरेशन कैसा हुआ हमारा पॉजिटिव। इसमें क्या हो रहा है देखो बेटा, वेलोसिटी मैक्सिमम से क्या हो रही है, स्लोप कम हो रहा है, कम हो रहा है तो वेलोसिटी क्या हो रही है हमारी, कम हो रही है, यानी एक कैसा है हमारा नेगेटिव। नेक्स्ट क्वेश्चन है तो बेटा ये हमारे 32 क्वेश्चंस थे, तो सब लोग इन सबको एक बार फिर से रिपीट करके अच्छे से देखेंगे। <clears throat> ये आपको मैंने सारे क्वेश्चन बताए हैं। तो सवाल कोई भी आपने देखा है, सवाल इसमें एक भी टफ नहीं है, सवाल सारे आसान सवाल थे हमारे, कोई टफ सवाल नहीं है, ठीक है। तो सभी बच्चों से एक बार फिर से देख लो, ये जो CLC जो हमारे CLC जो बेच चलाती है तो वो कौन कौन से बैच चला रहे हैं बेटा। अभी जो नए बैच चालू होने CLC में अनाउंसमेंट हो रहे बैच के, वो 6 अप्रैल से नए बैच स्टार्ट हो रहे हैं। पहला जो आपको बताया टारगेट के लिए जो ट्वेल्थ पास स्टूडेंट्स के लिए होता है। अगला जो दूसरा बैच है हमारा जो फाउंडेशन है वो इलेवंथ और ट्वेल्थ के लिए होता है, और उसमें प्रत्येक का जो प्रत्येक पर ईयर के लिए हमारा बैच चलता है, ये टू इन वन जो है ये जो बैच उन बच्चों के लिए है जिन्होंने नाइन्थ में या इलेवेंथ के अंदर गलती से अपनी कोचिंग नहीं की थी या स्कूलिंग कर ली थी, तो उसमें कोचिंग के लिए इलेवेंथ का वो सिलेबस, नाइन्थ का वो सिलेबस ट्वेल्थ के अंदर साथ में करवाया जाएगा। ये हमारे पास में बाकी वो बैच एनडीए जो CLC एनडीए प्रोग्राम भी चलाती है उसके लिए आपको ये वन ईयर ड्यूरेशन का होगा। और ये प्री फाउंडेशन हुआ बेटा जो हमारे एग्जाम्स होता है, ओलंपियाड होता है, एनएसटीएससी होता है, आईएपीटी होता है, आईएमओ, आरएमओ, ये ओलंपियाड्स के लिए जो एग्जाम्स होती है उसके लिए हमारा प्री फाउंडेशन डिवीजन होता है। बाकी आपको मैंने बता ही दिया था कि कौन-कौन से हमारे सेंटर पे आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। ये हमारे क्लासरूम सेंटर है जहां पर आपको क्लासरूम की फैसिलिटी अवेलेबल होगी और टेस्ट सीरीज तो मिलेगा मिलेगा यहाँ। अब यहाँ पर जो है बेटा ये हमारे टेस्ट सीरीज के सेंटर्स है, आप इन सभी पे किसी भी कॉल करके आप टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना हो तो कर सकते हो। और ये जो CLC का जो DIAMOND Test Series है तो बड़ा इसको जरूर आप ज्वाइन करने की कोशिश करें। ये टीटीएस हमारा जो पार्ट जो टेस्ट है, जो टॉपिक वाइज टेस्ट है, इसमें फुल सिलेबस टेस्ट भी है, पार्ट सिलेबस भी है, तो ये सब ज्वाइन करें। Thank you.